दोस्तों कोशन समझ में आया नहीं आया कमेंड बॉक्स में पर कोई दिक्कत है क्या बताएं फटापट कमेंड बॉक्स में यह ज़िए मैं सम की जगे बिसम भी कर दूं दोस्तों यहां पर बिसम कर दूं तो आपके फटापट क्या करेंगें आप वजय हैं किल्मागत उनको eben 45 और कर देंग bait पांच से भाग, तो पांच से निकल कर आ जाएगी आपकी बीच वाली संख्या, यानि पांच अगर यदि संख्या दी हैं, तो बीच वाली संख्या निकल कर आ जाएगी, तो बीच वाली कौन सी होगी, तो पांच दूनी होते हैं, दस, पांच नियम 45 होते हैं, ठीक है, तो उ सबसे चोटी यहां पर संख्या क्या हो जाएगी यह आपकी पच्चिस हो जाएगी ठीक है तो इस तरीके से आपकी कोश्चन आ सकते हैं दोस्तों फटा फट देखिए कोश्चन समझ में आया इसी तरीके से आपके टीटी में कोश्चन आएंगे चलो थोड़ा सा पैटर्न चेंज करते हैं दोस्तों कोश्चन आपका दे रखा होगा कोश्चन आपके इस तरीके से दिया होगा एग और तरीका देख लेते हैं चार चार क्रमागत समसंख्याओं का योग चार क्रमागत समसंख्याओं का योग 36 है दोस्तों तो दोस्तों कुछ दोस्त ऐसे होगी हमारे उन्होंने आंसर निकाल दिया होगा सभी संख्याओं को फटा पड़ा खीजी क्या तीसरी संख्याओं क्या होगी तो मैंने उताया चार क्रमागत संख्याओं की बात हो रही है यहाँ पर योग दिया 36 तो 36 को उठा कर लाएंगे चार से डिवाइट करेंगे चार नेम कितने होते हैं 36 मगर क्या यहाँ से एक बीच वाली जो संख्या मिली है यह बीच वाली कैसे हो सकती है जब संख्या आपकी चार दे रखी होगी चार संख्या जब दे रखी होगी तो क्या यह नो बीच वाली होगी और बात हो रही है चार क्रमागत संख्या की तो स सम्क्राइब यहां पर चार संख्या है तो कैसे कह सकते हैं यह बीच वाली है तो इसको तरीका क्या है दोस्तों सॉल करने का ठीक है फड़ा बट देखिए नव है ठीक है 9 निकल कर आया, इस तरीके से देखे तो 9-1 हमारा आंसर आया, ठीक है, तो 2 संख्या हैं देखो, 9 के बाद कौन सी होगी संख्या सम, 10 होगी, 9 से पहले क्या होगी, तो आप कहेंगे सर, 9 से पहले क्या होगी, 8 होगी, तो ये 2 संख्या कौन सी निकल आया ही, बीच वाली 2 संख् आप पूछाई तीसरी संक्या ग्याद कीजिए, तो एक पहले दूसरे तीसरे पर कौन से संक्या है? आपकी 10 है. तो आपका आंसर कितना हो जाएगा? तो яться, एक ऐसी संक्या है, जो तीसरी स्थान पर है. तो इस तरीके से आपका question आएगा तो यहाँ पर हो सकता है आप फसें हो सकता है आप फसें क्योंकि जो मैंने पहले तरीका बताया था उसमें बिसम संख्याओं का योग दे रखाता है तो बिसम संख्याओं का योग दे रखा होता है तो चार किमागा सम संख्याओं का योग दे रखा है सम यहाँ पर सम बिसम यहाँ पर मतले है कोई दिकत वाली बात नहीं यहाँ पर देखेंगे कि कोई संख्या सम दे रखी है कि बिसम दे रखी है यदि आप sum दे रखी है तो जब divide करने जाएंगे तो इसी तरीके से आपका answer निकलेगा जिसे तरीके समय बताया यदि यहाँ पर बिसंद संक्या दे रखी है ये मालिय तीन दे रखी है तो कोई डरने वाली बात नहीं बीच वाली संक्या निकलाएगी कोई भी होगी बीच वाली संक्या निकलाएगी तो इस तरीके से आपकी question solve हो रहेंगे एक question इस पर और करवाता हूँ आपके doubt clear हो जाएंगे दोस्तो मुझे लगता है आपके doubt उस पर ही clear हो जाएंगे देखो दोस्तो एक question और करवा देता हूँ इस पर फिर आगे बढ़ते हैं अपने तो चार की जगए देखो समी संक्या है 6 क्या है एक संक्या है ठीक है तो 6 किर्मागत संक्या हो कही हो कितना है यहाँ पर question दिया है 102 है 102 है तो यहाँ पर कुछ भी पूछ सकता है तीसरी संक्या ग्यात कीजिए दूसरी पहली आठ भी नमी जो कुछ भी हो 6 संक्या ही दे रही है तो 6 संक्या होता होगी नहीं 6 क्रमागत संक्या हो का योग 102 है तो तीसरी संक्या ग्यात कीजिए तो 6 क्रमागत संख्या कैसी होंगी? जाईशी बाद ये सभी 6 हूँ संख्या कैसी होंगी? क्रमागत होंगी तो मैंने कहा था 102 को सबसे पहले divide क्या करेंगे? 6 से ठीक है तो 6 से जब divide करने जाएंगे दोस्तों कितनी बार जाएगा? तो आपने कहा 6 कम, 6, 4 बचा 6, 7, 42 यनि 17 शक्का कितने होंगी? उसके एक संख्या नहीं है तो हमसे पूछा है संख्याओं का योग दिया रखा है तो 17 एक संख्या नहीं है तो कैसे निकालना बताया था? 17 के बाद वाली क्या है? एक संख्या है, 18 17 से पहली वाली क्या है? एक संख्या है, कितनी है? 16 अब 2 के अंतर से ही संख्या होती है तो 18 दो हो गए 20 और 20 दो हो गए 20 16 से दो गए 14 और 14 चोटी संख्या है 12 तो 12, 14, 16, 18, 20, 20 किरमागत, 6 किरमागत संख्या है जिनका यह कितना है 102 है और तीसरी संक्या पूछिए तो तीसरी संक्या कितनी है आपकी 16 तो यहाँ पर आपका आंसर कितना हो जाएगा 16 तो इस तरीके से आपकी और बहतरीन से कोश्चन लेकर आएँ आपके लिए बिल्कुल टीटी में इसी कोश्चन बनते हैं नॉर्मल से आपको देर खाओगा दोस्तो ऐसे देर खाओगा दो संक्याओं का दो संक्याओं का यो कितना है दोस्तो चालेस है और अंतर अंतर कितना देर खाओगा दोस्तो 14 है दो संक्याओं होंगी उनका योग देर खाओगा दोस्तो ठीक है तो क्या है दोनों संक्याओं याद कीजिए कौन सी दोनों संक्याओं होंगी वहिया दोनों संक्याओं याद कीजिए पटापट कमेंटर बॉक्स में आंसर दे रहोंगे बच्चे संक्याओं दोनों संक्याओं याद कीजिए गयाद करें पटापट बताईए दो संख्याओं का योग 46 है और अंतर 14 है तो दोनों संख्याओं के ग्याद केजिए कौन सी दोनों संख्याओं है जिनका अंतर 14 है और योग 40 है तो कैसे आप बीच गड़ते ही मतलब 7 त 8 क्लास में कैसे सीखें दो संख्याओं दे रखी होगी तो मालिया एक संख्याओ A हो गई एक संख्याओ B हो गई फिर कहा है कोश्चन में योग कितना दे रखा है 46 तो आप करेंगे A प्लस B बराबर 46 ठीक है अंतर कितना दे रखा 14 तो यानि A से माइनस B गया तो बचा अंतर 14 आप इसमें A और B की वैल्यू गयाद करेंगे तो आपने देखा इनका योग करने जा रहे है तो B से B कट जाएगा यहाँ पर प्लस कभी है यहाँ पर माइनस कभी यह तो इससे कट जाता है और A जुड़ जाएगा और 14 चैनिस कितने होता है 4, 6, 10 हो गए और यहाँ पर 6, 60 हो गए ठीक है तो यहाँ पर A की वैल्यू निकालने जाएगे तो 2 यहाँ पर गुड़ा में है तो भाग में चला जाएगा यानि यह हो जाएगा 30 तो A की वैल्यू 30 निकल कर आगई आप A की वैल्यू इसमें उठा कर रखेंगे तो आप A की वैल्यू पाएगे तो B की वैल्यू कितनी निकल कर आजाएगे याँ आपर 30 है तो B कितना हो जाएगा तो B जाहरी से बाए 16 ही होगा तबी तो 46 बनेगी तो 46 यानि 30 और 16 आगए आपका आंसर ठीक है यह तो आपको क्या करना है देखो दोस्तो जब ऐसा question दे रखाओ 46 और अंतर 14 दे रखाओ तो आपको करना क्या है इनका योग करके 2 से भाग करेंगे तो B बड़ी संक्या हमेशा निकलेगी और इनका अंतर करके 2 से भाग करेंगे तो छोटी संक्या निकलेगी यारी मैं कहूँ बड़ी संक्या निकालनी है हमें बड़ी संक्या ठीक है बड़ी संक्या निकालनी है तो क्या करना है इनका योग कर देना है तो योग किया हमने योग बटे 2 कर देंगे योग बटे 2 आपको ध्यान रहे तो 14 और 46 कितने हो जाते हैं संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे ऐसे कोश्चन आए चोटी संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे जब ऐसा कोश्चन आए तो आप क्या करेंगे अंतर तो 46 से जब 14 जाएगा दोस्तो और 2 से भाग दे देंगे तो अंतर को 2 से डिवाइट कर देंगे उनके तो आपक आपका वीजगड़ती तरीका हो गया, ऐसे बड़ा questions नहीं है, आपके पास समय भी होता है, प्रयाब तो ऐसे भी आप सीख लें, और इस तरीके से आप कर रहे होंगे दोस्तों, इस तरीके से आप कर पाएंगे, और इसे भी कर पाएंगे, ठीक है, यह आपका सौट तरीका हो कोशें दे रखा है दो संख्याओं का योग दो संख्याओं का योग अंतर का अंतर का दुगना है दो संख्याओं का योग अंतर का दुगना है ठीक है यदि छोटी संख्याओं दस है तो बड़ी संख्याओं ग्याद कीजिए यदि छोटी संख्या संख्या ग्याद करें कैसे बनेगा कुछ से फटाबट बनाईए दो संख्याओं का योग अंतर का दुगना है अंतर का दुगना क्या है दो संख्याओं का योग ठीक है या जी छोटी संख्या दस है तो बड़ी संख्या ग्याद कीजिए फटाबट लगा देंगे दो संख्याओं के योग की बात कर रहा है यानि मालिया A अभी दो संख्याओं है उनका योग की बात कर रहा है तो योग हो गया उनके अंतर की बात कर रहा है तो अंतर ये हो गया A-B तो अंतर का क्या है दुगना योग क्या है अंतर का दुगना है तो दुगना के लिए क्या करतेंगे दुगना है जो योग है वो अंतर के दुगने के बराबर है तो दुगना कर दिया हमने अंतर और बराबर कर दिया A प्लस B यानि योग के ठीक है बन गया पटापट ठीक है तो क्या दे रखा, यदि छोटी संक्या कितनी है, 10 है, तो बड़ी संक्या क्यात कीजिए, यदि छोटी संक्या 10 है, तो बड़ी संक्या क्यात कीजिए, तो छोटी संक्या कौन से होगी इसमें, B होगी, B होगी नहीं होगी, बड़ी संक्या निकालनी है, A की value निकालनी है, तो a plus 10 to a minus 10 b की जगए हमने छोटी संक्या जो थी कितनी थी 10 है तो जाइट जी बात है बड़ी संक्या निकाले किया करेंगे हमने value put कर दी ठीक है तो ये a plus 10 हो गया इसे भी solve कर लेंगे तो ये 2 और a की multiply 2a हो जाएगा और 2 और 10 की multiply 20 हो जाएगा तो जब हम दोस्तों solve कर रहे होंगे solve कर रहे होंगे तो यहाँ पर 2 है यहाँ पर a है a को उदर ले जाएगे तो 2a से a चला जाएगा दोस्तों बहुत सी basically rule होते है basic से rule होते हैं समीक्रण सॉल्व करने के यदि हम संक्याओं को बराबर से बराबर के sign से संक्याओं को यदि बेफरी दिसा में ले जाते हैं दूसरी पक्ष में ले जाते हैं तो उनके sign change हो जाते हैं यहाँ पर a plus का था तो बहाँ पर minus का हो जाएगा तो basically मैं बता दू 2a minus a a को उदर ले गए तो a minus हो गया अब 10 को क्या 20 को इदर लेकर आएंगे ठीक है तो 10 तो पहले इदर था ही plus का अब 20 को इदर लेकर आए तो बो भी plus का हो गया क्योंकि यह minus कता ठीक है sign change हो जाएगा तो यहाँ पर a की value कितनी निंकल कर आए जाएगी 10 और 20 कितने हो गए तो a से a चला गया तो a बच गया 10 और 20 कितने हो गए 30 हो गए दोस्तो 30 हो गए तो इस तरीके से हम कह सकते है कि 30 एक बह संक्या है 30 एक बह संक्या है 30 एक बह संक्या है 30 दू संक्या हों में बड़ी संक्या है जिसका अंतर का दुगना है अब इनका योग देखें, अंतर कितना हो गया, 20, योग कितना हो जाएगा, 310 का, 310 का योग कितना हो जाएगा, यदि option ते रहे हो तो उससे फटापटाप कर पा रहे हो दो, यदि इनका अंतर देखें तो 10 हो गया, यही तो कहे रहे हो तो अंतर का दुगना है, अंतर का दु रोको नहीं तो थे अब सब्सक्राइब ethical THEY कुशन फैसे करते हैं ऊप्षनन से करते हैं यप थे रखे होंगी तो ऊच्छी त्रेकर सॉल कर पा रहे होंगे नहीं तो यह ठापना हैं दोस्तों और बैसको अगे बहुत ही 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 कोश्चन लेगे हैं दोस्तों आज में एक स्टाइब से मिल जाएगा और एक तरीके से मिल सकते हैं कोश्चन दोस्तों आपको भाग पर आधरिज प्रेश्चन इसे हो सकते हैं आपके 1265 में बाराप्त नई संख्या बाराप्त नई संख्या भाग फल 84 तथा 6 फल कितना हो आपका? 6 फल 5 पर आप तो दोस्तो बहुत ही easy सा question है मगर क्या करें इसी question आते हैं दोस्तो ऐसी question आते हैं एक्जाम में 1200 फेसे लिए किस संक्या से भाग दे भाग फल कितना हो? भाग फल आपका दोस्तो हो जाएगा 84 ऑखफल आपको 84 तरहा शेशफल आपका 5 हो जाएगा तो मैंने बताया था जैसे नॉर्मली मैं कहूँ कि 2 से हम 5 को भाग देने जा रहा है तो 2 2 नहीं कि इतने होते हैं 4 तो आप यहां पर कहते हैं दोस्तों 1 सेश्फल बच्ञिया 5 यह पर भाज किया है बाजक और 2 क्या है यह वाला भाझफल तो इनका फार्म ब्राख केुआ बन जाता है ? हम 5 को क्या लिख सकते हैं? 5 को इस तरी के लिख सकते हैं 2 गुड़ा 2 प्लस 1 ठीक है? तो यहाँ पर हमने सेशफल को अंत में जोड़ा है और भाजक और भागफल की गुड़ा होती है तब भाज लिक निकल कर आता है तो यहाँ पर आपका क्या दे रखा है? यहाँ पर आपका दे रखा है भाज यहाँ पर आपका दे रखा है भाज यहाँ आपका होता भाज कोई संख्या होती जिसे हम भाग देने जा रहे हैं और D क्या होता डिवाईजर एक भाजक ठीक है यह दो की जगए भाजक लेगेगा और यहाँ पर भागफल कितना हो जाता आपका, Q हो जाता, और reminder R हो जाता, तो इस तरीके के हम संख्याओं को put करेंगे, तो इस तरीके से हम solve कर पाएंगे, दोस्तों यहाँ पर देखें, भागफल कितना दे रखा है, भागफल दे रखा है, दोस्तों 84, ठीक है, और 6 फल कितन भाज जे एक ऐसी, भाज जे संक्या है, 1265 का है, भाज जे एक संक्या है, ठीक है, X क्या यहाँ पर हो जाएगा, भाजक, और 84 आपको दे रखा है, भागपल, और 6 पल पाच दे रखा है, हमने बस value put कर दी दोस्तो, अब देख रहे हैं, कैसे solve होगा, अब X की value निकाल लेंगे यहाँ से, तो यहाँ से जाहिर सी बात है, 5 जो है, प्लस का है, तो सबसे पहले इदर आएगा, माइनस का बन जाएगा, तो 5, यानि 1265 में से 5 जाएंगे, दोस्तो, इदर से ठीक है, तो इदर कितना बचाएगा, X गुणा 84 बचेगा, 1265 गए तो आप कहेंगे, 1260 बच रहे तो बराबर के सायन में जाकर बटे में पहुच जाती है, और जो बटे वाली संख्या होती है, तो बराबर के सायन से बिप्रीद पक्श में ले जाने पर, वो गुणा पहुच जाती है, तो 84 यहाँ पर आ गई आपकी भाग में, अब 84 से भाग दे रहे होंगे, 4 दुनिया, 4 एकम 4, 4 तीय 12 और 4 एकम 4 बचे 2, 4 पंजे 20 दोस्तों, 21 बचे यहाँ पर 7 तीय 21 हो गए दोस्तों, तो 7 चोग होते हैं आपका 28 तो यहाँ पर 3 बचे और 3 पाच 35, 7 पाच 35, तो 3 पंदरा सकट जाएगा, यानि 15 एक ऐसी संख्या है, 15 क्या है, 15 क्या है, आपका भाजक आ गया D आ गया, तो D बराबर यानि 15 एक ऐसी संख्या है, जिसे 1565 में भाग देंगे, तो 84 क्या बज़ेगा, आपका भाग फल आ जाएगा, और 6 पर 5 बच रहा होगा दोस्तों, नहीं मानें तो आप ट्राइ करके देख सकते हैं दोस्तों, तो बहुत ही बहतरीन कोस्चन है, इस प करने के लिए बनाई है, कोई आज नया तरीका नहीं सखाया जाएगा, कोस्चन को सॉल्व करना है दोस्तों, बस आपको, कोस्चन दे रखा आएक दोस्तों, किसी संख्या में 15 से गुणा करें, किसी संख्या में 15 से गुणा करें, करने पर, इस संख्या में 15 से गुणा करने पर आइसी संख्या प्राप्त होती है जिसके अंक जिसके सभी अंक कैसे हो पांच हो जिसके सभी अंक क्या है पांच है ठीक है रही है जोटी से चोटी संख्या कौन सी होगी कौन सी योगी फटावट कमेंड बॉक्स में बता है कौन सी होगी बताईए दोस्तो फटावट यहीं किसी संख्या में कोई संख्या है उसमें 15 से गुणा करने पर 15 से गुणा कर रहे हैं तो क्या है ऐसी संख्या प्राप्थ होती है जिसके सभी एंग कितने हैं पांच है फट चोटी से चोड़ी संख्या से फटावर कमेंड बॉक्स में अंसर देंगे दोस्तों देखो दोस्तों तरीका क्या स्कुल करने का लेंगोज को पकड़ेंगे लेंगोज को किसी संख्या में और संख्याए ठीक है उसमें अगर 15 से गुड़ा कर रहे है जब 15 से किसी संख्या हम गुड़ा कर रहे है ठीक है तो ऐसी संख्या प्राप्त होते है जिसके सभी अंख्या है 5 है मगर 5 कितनी बार आया है यह नहीं बताया तो सभी अंक 5 है सभी अंक 5 है तो हम कह सकते हैं पता नहीं कितनी बार होगा 5 पता न लें तो यहां से आप इक्सक्रित विल्यूं निकाला यां बस आए शी वेल्यू निकाला लेते हैं दोस्तो यहां से देखेंगी तो यहां से कितना बचा है दस बचा फिर 5 उतार लिया फिर 105 क्या हो गए 105 पंदरा से पूरी तरीक इस भिभाज दो जाएंगे लग रहा है 15 सत्य कितने होते हैं दोस्तो एक से 5 होते हैं दोस्तो यहां से 6 कितना बचा है 0, यानि कुल मला के 37 हमें एक ऐसी संख्या मिली जिसमें हम 15 से गुड़ा करेंगे तो एक ऐसी संख्या मिली जिसके सभी अंग कितने होंगे 55 होंगे, यानि X की value कितनी हो गई, 37 हो गई Try करके देखें, तो Try कर सकते Normally, 37 की 15 से गुड़ा करके तो 15 से गुड़ा करने पर आईसी संख्या प्राप्त होती, जिसके सभी अंग कितने हैं 55 होंगे, 55 आ रहा हैं, सभी अंग 55 आ रहा हैं दोस्तो, तो इस तरीके से कॉच्चन आप सॉल्ब कर रहे होंगे दोस्तो, आज के लिए दोस्तो इतना ही और कर लोई बहुत वैतरीन कोश्चन करवाएंगे दोस्तो, क्लासे जुड़े रहेगा जय हैं जय वारत